नमस्कार आप देख रहे हैं आपका फेवरेट न्यूज चैनल जेवर प्रेस और मैं हूँ आपका दोस्ट चंचल कुमार्श शर्मा अपने छेत्र की ताजा तरीन ख़बरों के लिए एंड अपडेक्ट्स के लिए देखते रहे हैं जेवर प्रेस नीमका गाउं के चोरोली मोड पर गाउं के अनेक वरिष्ठ लोग पूर्व ग्राम प्रधान के साथ विधायक जेवर से मिले जिन्होंने अपनी अनेक समस्याओं को लेकर विधायक को प्रार्थना पत्र सौंपात था इसके अलावा ग्राम वासियों ने इंटरलॉकिंग और सड़क्य किनारे भरे पानी की निकासी की समस्या को लेकर नाले के निर्मान हेतू विधायक जेवर को प्रार्थना पत्र दिया मैं इस वक्त नीमका गाउं में मौझूद हूँ और नीमका से जो मार्ग चोरोली की तरफ जाता है वहाँ पर मैं खड़ा हुआ हूँ यहाँ पर कुछ लोग गाउं के मौझूद हैं साथ ही पूरु प्रधान गाउं के अर्विंद अत्री हमारे साथ हैं जो की अपनी कुछ समस्या को लेकर यहाँ बैठे हुए हैं और जेवर विधायक भी आ रहे हैं वो अपनी समस्या से उन्हें अबगत कराएंगे परधान जी कैसे किस समस्या को लेकर आप यहाँ हैं यह मेरे गाउं से रास्ता चौरॉली के लिए जाता है और चौरॉली मोड के नाम से जगे मसूर है जहां पर हम खड़े हैं यहां पर जब से गाउं प्राधी करण में गया है उसके बाद में कोई सागसपाई इन नालों की खरंजाओं की नहीं हो पा रही है ना सफाई कर्मी गाउं में आते हैं और यहां के आम जन्द मानस में इस जलभराब के कारण बयानक बीमारी फेल रही है जिससे आए दिन लोग बीमार रहते हैं बहुत गंडगी रहती है और आप बाहर से आने वाले लोग भी हमारे गा करा रहे हैं कि आप इस हमारी समस्या का निराकरन कराई है गाउं के दोनों तरब जो एक नाले का निर्मार हो और नाले के निर्मार से इस पानी की जलने कासी हो और यहां पर जो कच्छी साइडें रह गई हैं इन पर गाउं के इंटरलॉकिंग लगे रोड के दोनों किनारे प और आज भी भारत वर्ष की टॉप 10 की लिस्ट में इस गाउं का नाम सुमार है तो हम यह चाहते हैं हमारी यह पहचान बनी रहे हैं तब से यमना प्राध्योगी करण चेत्र के अंतरकर आने लगे हैं और इन गाउं में प्रधानी खतम कर दी गई है अब इन गाउं में प्रधान नहीं होते तो यह जिम्मेदारी प्राधी करन की बनती है कि वह इन गाउं की देखरेक करें जल बरहाब की समस्या से लोगों को प्रधान मंत्री योजिना के अंतर के बनाई गई थी जिसकी म्याद अभी 11 नॉम्मर बीस तक की है तो दीकन को मैंने खुच तीन बार तेशिल दुवसमें लिखकर के दिया तो वह बारिक बदी लेके और काला रंग करके उन गड़ों को भर जाते हैं वह चार जांग के नरे उख़र जाते हैं मैं बिजैशंकर शर्मा गाउन नीमकाई निवाची हूँ और मेरी और मेरे भाई की जगे दुकान मकान सब इसी रोड पर हैं जो चौरोली साइड की रोड की उसी पर हम बसे हुए हैं यह संबन्द में चुकि नीमका गाउन सांसर महेश शर्मा शाहब ने गोड़ ले रख की गंड़ी के बारे में हर बार एक प्रस्ट्र जी और अब तक कम से कम 121 में दे चुका हूं लेकिन किसी बी प्रस्ट्र पर इन नालों के गंड़े पानी या दूश्चत पानी का मिकासि का कोई किसी ने भी गोर नहीं किया है और यहां आए दिन मच्छर इतने विकठ्ध ह कि स्लाम को अगर कोई बैठना चाहे तो रोट पर बैठ नहीं सकता और बीमारी हर साल बीमारी फैलती है इसी चुकि आज मुझे मालूम पड़ा पिंधान जी मेरे अर्भिन सिंग ने मुझे बताया कि ऐसे ऐसे बिधायक जी आ रहे हैं तो इन बिधायक जी की बज़े से भी आज में फिर प्रार्थना पत्र उन्हें दूँगा और इस संबंद में कहूंगा भी सामने के इनको पानी की निकासी बनाएं और इसकी सफाई कराके कम से कम पानी का बाहब बन जाए तो यहां दूशित बात पानी या मच्छर वच्छर ये खतम हो जाएं विधायक जेवर सड़के वंग गली निर्मान योजनाओं के तहत लगभग डेढ़ करोड की योजनाओं का शिलान्यास करने गाव चोरोली पहुचे थे जहां उन्होंने ग्राम स्थित चौपाल पर लोगों से मुलकात की तथा उनकी समस्याओं को सुनाई सी अवसर पर मा नीम का ग्राम वासियों की समस्याओं को सुनकर उनके शीग्र निस्तारन का आश्वासन दिया इस छेत्र को एक ऐसा जनपड़ी है नेता इस छेत्र का आज ये सोभग्य है कि हमको ठाकुरत धीरेंदर सिंग जैसे विधायक हमको मिले हैं नीम का गाव दमहिश शर्मा द्वारा गोद लिया गया आदर्श गाव है जो की जेवर में बनने वाले एयरपोट के बाद अब यमुना प्राधिकरन क्षेत्र के अंतरगत आता है जिसकी समस्याओं के समधान की जिम्मेदारी अब प्राधिकरन की बनती है अब देखना य लिए और यदी आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज फेस्बुक पेज और यूटुब पर जेवर प्रैस जेवर के नाम से आप हमारे चैनल को लाइक एंड सबस्क्राइब कर सकते हैं थैंक्यू अर्बच